असलामुलाइकम एव्रिवान बिस्मिल्लाइ रिमानी रहीं तो सबसे पहले हम यह पैटर्न कट करेंगे इसकी जो लंबाई और चड़ाई है वह मैंने इसको पर लिख दी है और इसको मैंने इस तरीके से शेप दी है और इसका दूसरा हिसा है वह मैंने इस तरीके से कट कर लिया है तो इसकी जो चोड़ाई है वह है 9 cm अब हम लेंगे फॉर्मिरान शीट इसको मैं हमेशा अपने बैक में यूज़ करती हूँ मैं ऐसी से हमेशा बैक बनाती हूँ तो इससे जो है वह आज कल पाइंचे वगएरा बनाए जा रहे हैं तो इससे आपको अच्छे से समझ में आएगा जो हम पाइंचों में लगा रहे हैं इस तरीके से तो पहले जो है वह हम स्केल से निशान लगा लेंगे और फिर इसके वबढ़ हम स्लाई लगाएंगे तो इस तरीखे से jjohai वह एव वह रड़त यह इंगा इस के बाद जो है। हम इसकी ओपर अपना पैटन रखेंगे और इसको इसी तरीके से लगाए और इसको हम कट कर लेंगे इसी शेप में और यह दूसरा हिस्सा है इसे जो है वह में इसकी पॉकिट कट करेंगे सेम इसी तरह के सरक कर निशान लगा लेंगे और इसको भी हम कट कर लेंगे कट करने के बाद जो है वह हमें इस पर पाइपिन लगानी है तो पाइपिन लगाने के लिए हमें मैंने यह तिर्शी पट्टी कट की है तो इसको जो है वह हम इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से और एक सलाय लगा लेंगे यहां से यहां तक और फिर सलाय लगाने के बाद इ पर उसको रखेंगे और यहां से यहां तक एक लगा लेंगे तो स्लाइ मैं लगा लेंगे और इसके लिए भी हमने आडी पट्टी ही कुठकी है क्योंकि यह round shape है तो इसके लिए आड़ी ही हम cut करेंगे और इस तरीके से रख कर हम एक slice से इसको attach कर लेंगे देखे इस तरह से और फिर इस पर छोट-छोटे cut लगाएंगे क्योंकि हमें इसको टर्न करना है और यह राउंड शेप है तो इसको हम इस तरीके से कट करने के बाद इसको टर्न कर लेंगे और फिर कट करने के बाद इस पर भी जो है वो हम तुर्पाई करेंगे इस तरीके से अच्छे से खीच लेंगे इसको हम और फिर इसके उपर हम तुर्पाई कर लेंगे पूरे राउंड में और देखिए फॉर्मियरेंट यूज़ यूज़ की है ना तो इसकी वज़े से कितनी फिनीशिंग आती है इस पर मैं तो हमेशा इसको बैक में यूज़ करती हूँ बहुत ही फिनीशिंग आती है और बहुत ही खुबसूरत बैक बनते हैं बहुत ही प्यारे इसको रहंडिल करना भी आसान होता है इसके बाद जो है वह यह टीज़ बटन है तो यह मैं इसके उपर ठोक लूँगी ठोकने वाले हैं अब चैने तो मार्केट से ठोक वाले हैं या